प्रश्न आए हैं विलोम संबंधित, उनको देख रहे हैं। तो एक पार्ट हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और इस नेक्स्ट पार्ट में हम लोग जो शेष बचे हुए आए हुए प्रश्न हैं उनको यहाँ पर पूरी व्याख्या के साथ देखेंगे। तो चलिए प्रारंभ करते हैं। ग्रस्त का विपरीतार्थक शब्द क्या है, अर्थात विलोम क्या है? तो ग्रस्त का आपका क्या हो जाएगा? मुक्त हो जाएगा। ठीक है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। इसी प्रकार से लुप्त का विलोम व्यक्त हो जाएगा, ग्राह्य का त्याज्य होता है। वहीं महात्मा का विलोम क्या होगा? महात्मा का दुरात्मा होगा, जबकि परमात्मा का विलोम क्या होगा? परमात्मा का आत्मा होता है। सघनता का विरलता होता है। आत्मा का ऊपर हम लोगों ने बात की, परमात्मा होता है। स्मरण का विलोम, स्मरण का विलोम जो है विस्मरण होता है और मरण का विलोम जीवन होता है, मरण का जीवन होता है। वहीं सूक्ष्म का, यदि सूक्ष्म की बात करें तो सूक्ष्म का विलोम क्या होगा? तो सूक्ष्म का आपका विलोम जो है आपका स्थूल हो जाएगा, सूक्ष्म का विलोम स्थूल हो जाएगा, जबकि संक्षिप्त का विलोम विस्तृत होगा, विशिष्ट का विलोम सामान्य तथा बड़ा का विलोम छोटा होगा। वहीं आगामी का विलोम, आगामी का आपका विगत हो जाएगा और आगत विगत जो है, आगत और विगत ये दोनों भी परस्पर विलोम हैं। प्रधान का विलोम क्या हो जाएगा? प्रधान का गौड़ हो जाएगा, जबकि जो मुख्य है ये प्रधान का ही समानार्थी है। निम्न का उच्च होगा तथा आगे देखते हैं विशेष का विलोम क्या होगा? विशेष का आपका शेष हो जाएगा। विशेष का सॉरी कौन सा विलोम नहीं है, विशेष का विलोम कौन सा नहीं है? तो सामान्य, अविशेष, साधारण होगा, परंतु शेष जो है इसके विशेष का विलोम नहीं है। समस्या का विलोम क्या होगा? समस्या का विलोम समाधान हो जाएगा। आगे चलते हैं। अंतर्द्वंद, अंतर्द्वंद का विलोम आपका क्या हो जाएगा? बहिर्द्वंद हो जाएगा और द्वंद्व का निर-, निर्द्वंद हो जाएगा और द्वंद्व का विलोम मेल भी हो सकता है। द्वंद्व का विलोम निर्द्वंद होगा। प्रत्यक्ष का विलोम क्या होगा? प्रत्यक्ष का विलोम आपका परोक्ष हो जाएगा। प्रत्यक्ष का अप्रत्यक्ष होता है या परोक्ष हो जाएगा। इसका विलोम अप्रत्यक्ष भी हो सकता है। जबकि जो अपर, अपरोक्ष है, अपरोक्ष जो है ये प्रत्यक्ष का क्या है? विलोम नहीं बल्कि समानार्थी है। सुंदर का कुरूप, प्रत्यय का उपसर्ग या विप्रत्यय होगा। आविर्भाव, आविर्भाव शब्द का विलोम क्या होगा? आविर्भाव का तिरोभाव हो जाएगा। वहीं आध्यात्मिक का विलोम, आध्यात्मिक का क्या हो जाएगा? सांसारिक हो जाएगा। आध्यात्मिक का विलोम आपका सांसारिक हो जाएगा और आध्यात्मिक का विलोम आपका भौतिक भी हो सकता है। समष्ट का विलोम क्या हो जाएगा? समष्ट का व्यष्टि हो जाएगा। ठीक है, तो समष्ट का विलोम आपका व्यष्टि हो गया, जबकि विशिष्ट का विलोम, विशिष्ट का विलोम क्या हो जाएगा? अशिष्ट होगा। विशिष्ट अशिष्ट का होगा। अपुष्ट का विलोम एक सेकेंड एक सेकेंड, विशिष्ट का विलोम आपका क्या होगा? सामान्य होगा, ठीक है, गड़बड़ बोल दिया था। तो विशिष्ट का सामान्य होगा, अशिष्ट का शिष्ट होगा और अपुष्टि का क्या हो जाएगा? पुष्टि हो जाएगा। समष्टि का विलोम क्या होगा? समष्टि का आपका व्यष्टि हो जाएगा, ठीक है, समष्टि का विलोम व्यष्टि हो जाएगा। और विशिष्ट का विलोम सामान्य या साधारण होगा, अशिष्ट का विलोम शिष्ट होगा। इसी प्रकार से अपुष्टि का विलोम पुष्टि होगा। व्यष्टि का विलोम क्या होगा? तो व्यष्टि का आपका समष्टि हो जाएगा, व्यष्टि का समष्टि हो जाएगा और समास का विलोम व्यास हो जाएगा, समस्त का असमस्त हो जाएगा। संन्यास का क्या होगा? संन्या संन्यास का देखिए, संन्यास का ग्राहस्थ हो जाएगा, संन्यासी का गृहस्थ होता है, संन्यास का ग्राहस्थ होगा। और भोगी या संग्रही का विलोम क्या होगा? त्यागी होगा। अपव्यय का क्या होगा? मितव्यय होगा। आगे देखते हैं अल्पज्ञ, अल्पज्ञ का विलोम क्या होगा? बहुज्ञ होगा और विज्ञ का अज्ञ हो जाएगा। उत्कृष्ट का विलोम, उत्कृष्ट का विलोम निकृष्ट होगा, उत्कृष्ट का निकृष्ट होगा। उद्धत, उद्धत का विलोम क्या होगा? विनत होगा, उद्धत का विनत होगा। पृथक का विलोम संलग्न हो जाएगा, पृथक का संलग्न हो जाएगा। और उद्वत का विलोम यहाँ पे देखिए विनीत और विनम्र दोनों ही होगा। आगे देखते हैं, अवनति का उन्नति हो जाएगा, अनुदार का उदार हो जाएगा, कृश का पुष्ट हो जाएगा। कृश का मतलब होता है क्षीण काय, तो इसका पुष्ट हो जाएगा। मजबूत का कमजोर होगा। ग्रामीण का, ग्रामीण का क्या होगा? शहरी होगा। इसका विलोम नागर भी हो सकता है। बुद्धिमान का मूर्ख होगा। और तटस्थ का विलोम क्या होगा? तटस्थ का आपका आसक्त हो जाएगा। और इसका विलोम तटस्थ का संलिप्त या अतष्ट भी, सॉरी, तटस्थ भी हो सकता है। जबकि गौड़ मुख्य का, गौड़ मुख्य का समष्टि व्यष्टि का विलोम है। धृष्ट का विलोम क्या हो जाएगा? धृष्ट का विलोम आपका विनम्र हो जाएगा। उत्कृष्ट का निकृष्ट हो जाएगा। विशेष का साधारण हो जाएगा। भाव का, भाव का अभाव हो जाएगा, भाव का अभाव हो जाएगा। आगे चलते हैं, और भावहीन का क्या हो जाएगा? भावहीन का भावयुक्त होगा। अतिवृष्टि का अनावृष्ट हो जाएगा, अतिवृष्ट का अनावृष्ट हो जाएगा। अवनी का, अवनी का अंबर हो जाएगा, अवनी का विलोम अंबर हो जाएगा। और धरा अवनी, धरा जो है ये अवनी का ही समानार्थी है, ठीक है। जबकि तरणी जो है ये नदी का पर्यायवाची है। अग्नि का मतलब क्या होता है? आग होता है। आलोक का विलोम क्या होगा? आलोक का आपका तिमिर हो जाएगा। जबकि प्रकाश का विलोम अंधकार होता है। शिशिर एक ऋतु का नाम है और ईशान क्या है? दिशा सूचक है। उदयाचल का क्या होगा? इसका अस्ताचल होगा। आगे चलते हैं, उत्तरायण का विलोम, उत्तरायण का दक्षिणायन होगा, पुरातन का नूतन होगा। और इसके अतिरिक्त अगला है ग्राह्य का विलोम क्या होगा? ग्राह्य का आपका त्याज हो जाएगा, ग्रहण का अर्पण हो जाएगा, गुरु का लाघव हो जाएगा, गुरु का लाघव और गुरु का शिष्य भी हो सकता है। महान का विलोम तुच्छ हो जाएगा, आवर्तक का आवर्तक का विवर्तक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आवर्तक का विवर्तक हो जाएगा, इसका विलोम अनावर्तक भी हो सकता है। विरोधी का समर्थक होगा, स्वार्थ का परमार्थ होगा, स्वार्थ का विलोम क्या हो जाएगा? परमार्थ हो जाएगा। आगे चलते हैं, एक सेकेंड। निंद का विलोम क्या हो जाएगा? निंद का आपका वंद्य हो जाएगा। स्तुति निंदा का विलोम है। अर्वाचीन, अर्वाचीन का क्या हो जाएगा? प्राचीन हो जाएगा। आगे है पोषक का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द क्या होगा या विलोम क्या होगा? तो पोषक का शोषक होगा और पोषक का पोषित भी, पोषक का विपरीत जो है पोषित भी है। शोषक का, शोषक का विलोम क्या हो जाएगा? पोषक हो जाएगा। परास्त का आपका विजयी हो जाएगा, परास्त का विलोम विजयी हो जाएगा। और इसका विलोम परास्त का ही विलोम जो है विजेता भी हो सकता है। स्वागत का, स्वागत का तिरस्कार हो जाएगा, ठीक है। सदाचार का, सदाचार का कदाचार हो जाएगा, सदाचार का कदाचार हो गया। और सदाचार का विलोम दुराचार भी हो सकता है। न्याय का अन्याय हो जाएगा, अनाचार का अपराध, सॉरी अनाचार और अपराध इससे साम्य साम्य नहीं रखते, ये इसके विलोम में नहीं आएंगे। दुर्गम का विलोम क्या होगा? दुर्गम का सुगम हो जाएगा। सुयोग का दुर्योग हो जाएगा। अनाहुत का, अनाहुत का विलोम जो है आहूत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आहूत हो जाएगा। पराभव का विलोम भव हो जाएगा। इसके अतिरिक्त पश्चगामी का, पश्चगामी का विलोम अग्रगामी हो जाएगा। प्राच्य का विलोम क्या हो जाएगा? प्राच्य का पाश्चात्य या प्रातीच्य हो जाएगा। आहूत का क्या हो जाएगा? अनाहुत हो जाएगा। आहूत का अनाहुत हो जाएगा। अवर का क्या होगा? प्रवर होगा। लघु जो है दीर्घ का विलोम होगा। कनिष्ठ ज्येष्ठ का विलोम होगा। वहीं अकाल का, अकाल का विलोम क्या होगा? सुकाल होगा। वर्तमान का विलोम निवर्तमान, लघुकाल का दीर्घकाल, एकाग्र का चंचल हो जाएगा। कल्पित का विलोम क्या होगा? कल्पित का यथार्थ हो जाएगा। कल्पनाहीन का कल्पनायुक्त होगा, प्राकृतिक का कृत्रिम हो जाएगा। निम्नलिखित में से उर्वर का विलोम नहीं है, क्या है? तो ऊषर, अनुवर, इसके अतिरिक्त आपका बंजर, ये सभी उर्वर के विलोम हैं, जबकि उत्पादन जो है इसके विलोम में शामिल नहीं है। आरोह का क्या हो जाएगा? अवरोह हो जाएगा। आरोह का विलोम अवरोह हो जाएगा। अवसान का मतलब मृत्यु होता है।
आगे देखते हैं, घात का विलोम क्या होगा? प्रतिघात हो जाएगा, जबकि उपकार का विलोम अपकार हो जाएगा, आघात का प्रतिघात होगा, संगठन का संगठन का विघटन हो जाएगा, विश्लेषण का संश्लेषण हो जाएगा, परमार्थ का स्वार्थ विलोम हो जाएगा, सत्याग्रह का विलोम क्या हो जाएगा? इसका दुराग्रह हो जाएगा, सत्याग्रह का दुराग्रह हो जाएगा और इसका मिथ्याग्रह भी हो सकता है। जबकि आग्रह विग्रह का संग, आग्रह विग्रह एवं संग्रह का यहाँ इस प्रश्न से मतलब संदर्भ नहीं है। संकल्प का विलोम क्या होगा? संकल्प का विलोम विकल्प होगा, संकल्प का विकल्प हो जाएगा। सहयोगी का विलोम क्या हो जाएगा? सहयोगी का प्रतियोगी हो जाएगा, सहयोगी का प्रतियोगी हो जाएगा। प्रतिकूल का अनुकूल हो जाएगा। दृश्य का क्या होगा? दृश्य का अदृश्य हो जाएगा। क्षणिक का क्षणिक का विलोम जो है शाश्वत हो जाएगा। ठीक है, अल्प का अति हो जाएगा, क्षर का अक्षर हो जाएगा, विमुख का उन्मुख हो जाएगा। असीम का विलोम, असीम का विलोम जो है आपका ससीम हो जाएगा, असीम का ससीम विलोम हो जाएगा। आगे देखते हैं, अगला है इनमें से अनुग्रह शब्द का विलोम कौन सा नहीं है? तो अनुग्रह का विलोम आग्रह, संग्रह, ग्रहण होगा, परंतु अनुग्रह का विलोम, एक सेकंड, इनमें से अनुग्रह शब्द का विलोम कौन सा है? तो देखिए इनमें से अनुग्रह का विलोम विग्रह हो जाएगा। ठीक है, ग्रहण जो है अर्पण का विलोम हो जाएगा। अनुग्रह शब्द का विलोम क्या हो जाएगा? अनुग्रह का हम लोगों ने ऊपर ही देखा, विग्रह हो जाएगा। आगे देखते हैं निद्रा का विलोम, निद्रा का आपका अनिद्रा हो जाएगा, इसका जागरण भी हो सकता है। तेजस्वी का विलोम, तेजस्वी का विलोम जो है आपका निस्तेज हो जाएगा। ज्येष्ठ का विलोम, ज्येष्ठ का कनिष्ठ हो जाएगा, ज्येष्ठ का विलोम आपका कनिष्ठ हो जाएगा। अग्रज का अनु, अनुज होगा। कनिष्ठ का विलोम, कनिष्ठ का विलोम जो है आपका ज्येष्ठ हो जाएगा। शुष्क का, एक सेकंड, शुष्क का विलोम क्या हो जाएगा? शुष्क का आर्द्र हो जाएगा। उष्ण का शीत हो जाएगा, ठंडा का गर्म हो जाएगा। आर्द्र का विलोम, आर्द्र का विलोम आपका अनार्द्र हो जाएगा। आगे चलते हैं, इसका विलोम शुष्क भी हो सकता है। श्रोता का, श्रोता का क्या होगा? वक्ता होगा। वाचाल का विलोम मूक हो जाएगा। उत्थान का, उत्थान का पतन हो जाएगा, उत्थान का विलोम पतन हो गया। पाताल आकाश का विलोम है, पाताल जो है आपका आकाश का विलोम है। उन्नति अवनति का है तथा निम्न उच्च का है। मानवीय अमानवीय का है। मानुष एवं मानव दोनों समानार्थी हैं, पर्यायवाची हैं, जबकि मानव अमानव अमानवता का विलोम मानवता हो जाएगा। चेतन का अचेतन हो जाएगा।
और इसका एक विलोम जड़ भी हो सकता है। ठीक है, आगे चलते हैं। आकर्षण का विकर्षण होगा, आकर्षण का विकर्षण होगा। उपमान का उपमेय होगा, उपमान का उपमेय होगा। मान का अपमान होगा, सम, समान का असमान होगा। अनुनासिक, अनुनासिक का निर्नुनासिक हो जाएगा, निर्नुनासिक। तो स्पेलिंग याद रखिएगा इसकी। ऐतिहासिक का अनैतिहासिक हो जाएगा, पुरस्कार का दंड हो जाएगा, आशीर्वाद का अभिशाप, कोप का कृपा, आकाश का आकाश का पाताल हो जाएगा, स्वर्ग का नरक हो जाएगा। मग्न का विलोम क्या हो जाएगा? मग्न का विलोम जो है आपका दुखी हो जाएगा। जबकि प्रसन्न, खुश, दुख, खुश और मग्न, ये प्रसन्न तथा खुश जो है ये मग्न के पर्यायवाची हैं। जबकि दुख का विलोम क्या हो जाएगा? सुख हो जाएगा। उपमेय का सर्वाधिक सर्वथा उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? तो ये है आपका अनुपमेय। उपमेय का अनुपमेय हो जाएगा। अतुलनीय का तुलनीय, अनुपमित का उपमित हो जाएगा। वहीं वादी का विलोम क्या हो जाएगा? वादी का प्रतिवादी हो जाएगा। वादी का आपका प्रतिवादी हो जाएगा। अधम का विलोम अधम का उत्तम हो जाएगा। ठीक है, अधम का विलोम उत्तम हो जाएगा। धर्म का अधर्म हो जाएगा, महत्तम का लघुत्तम हो जाएगा। कीर्ति का कीर्ति का विलोम अपकीर्ति हो जाएगा। तुच्छ का महान हो जाएगा। कायर का साहसी हो जाएगा। नश्वर का शाश्वत हो जाएगा। नश्वर का विलोम शाश्वत हो जाएगा। नित्य का अनित्य, नित्य का अनित्य होगा। स्थायी का स्थायी होगा। अमर का मृत्यु होगा। चिरंतन, चिरंतन का क्या हो जाएगा? नश्वर हो जाएगा। चिरंतन का नश्वर हो जाएगा। अचिंतन का विलोम चिंतन, अचर का विलोम चर हो जाएगा और अचेतन का चेतन हो जाएगा। चिरंतन शब्द का विलोम क्या होगा यह लिखिए। चिरंतन शब्द का विलोम लिखिए तो चिरंतन का नश्वर हो जाएगा। विस्तृत का, विस्तृत का संक्षिप्त हो जाएगा। जबकि स्तुति का विलोम क्या हो जाएगा? निंदा हो जाएगा। संयुक्त का च्युत हो जाएगा। विशिष्ट का विलोम क्या होगा? विशिष्ट का सामान्य होगा। इसका एक अन्य विलोम साधारण भी हो सकता है। शिष्ट का शिष्ट और ज्येष्ठ का कनिष्ठ हो जाएगा। वहीं निर्मल का, निर्मल का मलिन हो जाएगा। निर्मल का विलोम मलिन हो जाएगा। निर्झर का झर हो जाएगा। पावन और पवित्र दोनों पर्यायवाची हैं। आगे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कृपा का विलोम है? तो देखिए, कोप जो है ये कृपा का विलोम है।
आगे चलते हैं। स्थूल का विलोम, स्थूल का विलोम क्या होगा? सूक्ष्म होगा, सूक्ष्म होगा। प्रतिकूल का अनुकूल हो जाएगा, भीमकाय का स्थूल हो जाएगा। भीमकाय का स्थूल क्या होगा? पर्यायवाची है और प्रतिकूल का अनुकूल विलोम है। जारज का क्या होगा? जारज का औरस होगा। प्रदत्त का विलोम लब्ध हो जाएगा। दत्तक का, दत्तक जो है ये दत्तक, ये आपका जारज का पर्यायवाची अर्थात समानार्थी है। मसृण का शब्द का विलोम क्या है? मसृण का रुच्छ हो जाएगा। मसृण का विलोम रुच्छ यहाँ पे फिर हो जाएगा। आगे चलते हैं। देखिए रुच्छ का मतलब क्या होता है? रूखा हुआ। जबकि क्षिप्र का, क्षिप्र का विलोम मंथर, दृढ़ का विलोम शिथिल तथा क्षणिक का विलोम शाश्वत होता है। स्वर्ग का विलोम क्या है? स्वर्ग का नरक है। मृत्युलोक एवं पृथ्वी, मृत्युलोक एवं पृथ्वी लोक समानार्थी हैं। अति का विलोम क्या होगा? अति का अल्प हो जाएगा, अधिक का विलोम न्यून हो जाएगा। आगे चलते हैं। इति का, इति का विलोम क्या हो जाएगा? इति का अथ हो जाएगा। ग्रहण का, ग्रहण का विलोम जो है अर्पण है, ग्रहण का अर्पण हो जाएगा। सरल का कठिन हो जाएगा, सरल का कठिन हो जाएगा। आगे चलते हैं। देखिए सरल का विलोम कठिन या जटिल होता है। मन का विलोम, मल का विलोम निर्मल होता है। उचित का अनुचित होगा। निम्नलिखित में से सरल शब्द, सरल का विलोम शब्द नहीं है, क्या नहीं है? तो देखिए सरल का विलोम आपका कुटिल, कठिन, वक्र होता है, परंतु विरल नहीं होता है। विरल का विलोम सघन होता है, न कि सरल। जटिल का विलोम क्या हो जाएगा? जटिल का सरल होगा, जटिल का विलोम सरल है। सहज का असहज हो जाएगा। प्राचीन का अर्वाचीन हो जाएगा, इसका विलोम नवीन हो सकता है। आगे चलते हैं। हाँ, यहाँ ध्यान रखिएगा यदि विकल्प में अर्वाचीन व नवीन के स्थान पर आधुनिक दिया हो तो यह विकल्प सही होगा। यश का अपयश हो जाएगा। संश्लेषण का आपका विश्लेषण होगा, संश्लेषण का विलोम विश्लेषण होगा। देखिए विश्लेषण किसी वस्तु अथवा व्यक्ति की विशेषता बताता है। संकर्षण एवं रोषण जो है अलग अलग अर्थ प्रकट करते हैं। नैसर्गिक, नैसर्गिक का विलोम कृत्रिम हो जाएगा। आगे चलते हैं। अवरोह का विलोम क्या होगा? अवरोह का आरोह हो जाएगा। ऊर्ध्वाधर का क्षैतिज हो जाएगा। निम्न का उच्च हो जाएगा। तमस का, तमस का ज्योतिर्मय होगा।
प्रकाशमय का अंधकारमय हो जाएगा। अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द क्या है? अनिवार्य का ऐच्छिक है। ठीक है, अनिवार्य का विपरीतार्थक शब्द ऐच्छिक होता है, जबकि आवश्यक और अनावश्यक परस्पर विलोम है। आगे चलते हैं। अधुनातन का विलोम, अधुनातन का विलोम पुरातन हो जाएगा। अवनत का विलोम उन्नत हो जाएगा। अद्यतन का प्राचीनतम हो जाएगा। अमावस्या का विलोम क्या हो जाएगा? पूर्णिमा। शुक्ल का कृष्ण, प्रदोष जो है एक भिन्न अर्थ करता है। अंतरंग का बहिरंग हो जाएगा। बहिरंग का विलोम शब्द क्या है? बहिरंग का अंतरंग है। छली का निश्चल है, छली का निश्चल है। भोगी, भोगी का विलोम क्या होगा? भोगी का योगी हो जाएगा, सी ऑप्शन। भोगी के विपरीतार्थक शब्द के रूप में त्यागी भी प्रयुक्त होता है। योगी, योगी का विपरीतार्थक शब्द क्या है? तो योगी का विलोम जो है वो भोगी हो जाएगा। रोगी तथा निरोगी परस्पर विलोम है। आगे चलते हैं। ऐश्वर्य का, ऐश्वर्य का विलोम क्या होगा? देखिए ऐश्वर्य का विलोम आपका अनैश्वर हो जाएगा। दैत्य का देव हो जाएगा। ईश्वर का, ईश्वर जो है देव का पर्यायवाची है। भौतिक का, भौतिक का विलोम जो है आध्यात्मिक होगा। धार्मिक का धार्मिक होगा। शारीरिक तथा मानसिक अन्य अर्थ प्रकट करते हैं। भौतिक का विलोम शब्द क्या होगा? भौतिक का विलोम जो है आध्यात्मिक होगा। विश्लेषण का विलोम क्या हो जाएगा? संश्लेषण हो जाएगा। विश्लेषण का संश्लेषण हो जाएगा, सी ऑप्शन। जागृति का सुषुप्ति हो जाएगा। जागृति का सुषुप्ति हो जाएगा। शयन का जागरण हो जाएगा। विश्राम का सावधान हो जाएगा। राग का, राग का द्वेष होगा। आगे चलते हैं। करुण का विलोम, करुण का विलोम जो है निष्ठुर हो जाएगा। निर्दय का विलोम सदय हो जाएगा। निष्काम का सकाम हो जाएगा। उत्तम का, उत्तम का क्या होगा? अधम होगा। उत्तम का विलोम अधम होगा। महान का तुच्छ हो जाएगा। महान का विलोम यदि देखें तो तुच्छ होगा। छोटा का बड़ा होगा। कायर का साहसी होगा। क्षुद्र का विराट होगा। दुखी का विलोम क्या होगा? दुखी का सुखी हो जाएगा।
प्रसन्नता तथा जो मग्न है ये एक ही अर्थ को प्रकट करते हैं। आगे चलते हैं, विवेकी का विलोम क्या है? विवेकी का अविवेकी होगा। कर्मण्य, कर्मण्य का अकर्मण्य होगा। कर्मठ का अकर्मठ हो जाएगा। गणतंत्र का विलोम, गणतंत्र का विलोम क्या हो जाएगा? राजतंत्र हो जाएगा। और परतंत्र का स्वतंत्र हो जाएगा। परतंत्र का विलोम क्या हो जाएगा? ऊपर हम लोगों ने बात की, स्वतंत्र हो जाएगा। आगे है विनत का विलोम है, विनत का विलोम क्या हो जाएगा? उद्धत हो जाएगा। निरत और विरत, निरत विरत का विलोम है, निरत जो है वो विनत का, निरत जो है विरत का विलोम है। मंडन का विलोम क्या हो जाएगा? मंडन का खंडन हो जाएगा, बी ऑप्शन। मोक्ष का बंधन बंधन हो जाएगा। आगे चलते हैं, आस्तिक का विलोम क्या होगा? नास्तिक। धवल का, धवल का मलिन हो जाएगा। देखिए स्वच्छ का अर्थ जो है आप साफ होता है, जो धवल का समानार्थी है, और श्वेत का अर्थ क्या होता है? सफेद होता है, जबकि निर्जल और सजल एक दूसरे के विलोम है। जंगम का विलोम क्या हो जाएगा? स्थावर हो जाएगा। दुर्गम योम अगम एक ही अर्थ को व्यक्त करते हैं, जबकि इसका विलोम जो है दुर्गम का सुगम हो जाएगा। चंचल का स्थिर हो जाएगा अथवा एकाग्र हो जाएगा। स्थावर का विलोम क्या हो जाएगा? स्थावर का विलोम जो है जंगम हो जाएगा। दानव का मानव हो जाएगा, दानव का मानव हो जाएगा। वहीं राक्षस एवं दैत्य जो है एक ही अर्थ को प्रकट करते हैं। अधोगामी का ऊर्ध्वगामी हो जाएगा। आदान का प्रदान हो जाएगा। प्रदान का विलोम क्या हो जाएगा? आदान हो जाएगा। अनुकूल का प्रतिकूल हो जाएगा। अनंत का विलोम क्या हो जाएगा? अनंत का अंत हो जाएगा। स्वतंत्र परतंत्र का विलोम होगा। अनंत का विलोम ससीम तथा शांत भी हो, शांत भी होता है। ये स्पेलिंग आप देख लीजिएगा इसको। अनंत का विलोम ससीम तथा शांत भी होता है, किंतु ये वाला शांत नहीं होता है। एक सेकेंड, ये वाला शांत नहीं होता है। आगे चलते हैं, अगम का विलोम क्या हो जाएगा? अगम का विलोम सुगम हो जाएगा। उत्तीर्ण का विलोम, उत्तीर्ण का विलोम क्या हो जाएगा? अनुत्तीर्ण हो जाएगा। उदय का अस्त हो जाएगा, उदय का विलोम अस्त हो जाएगा। अमृत का विलोम क्या होगा? अमृत का विष होगा। जबकि अमी, अमी तथा अमी अमृत के पर्यायवाची हैं, जबकि मृत का विलोम क्या होगा? जीवित होगा। इहलोक का विलोम क्या होगा? परलोक होगा।
आगे चलते हैं। कठोर का विलोम, कठोर का विलोम कोमल होगा। इसका विलोम मृदु भी हो सकता है, जबकि कड़ा, वज्र एवं कठोर, वज्र जो है कठोर के पर्यायवाची हैं। न्यून शब्द का विलोम क्या होगा? न्यून का अधिक। नवीन प्राचीन का विलोम है। ग्राम का नगर हो जाएगा। नवनीत का जो है वो मक्खन होता है। प्रस्थान का विलोम, प्रस्थान का विलोम आगमन होता है। आगे चलते हैं। स्पष्ट का विलोम क्या होगा? स्पष्ट का अस्पष्ट हो जाएगा, जबकि साधारण साधारण का विलोम क्या हो जाएगा? विशेष हो जाएगा। अनुचित का उचित तथा मलिन का स्वच्छ हो जाएगा अथवा धवल हो जाएगा। श्याम श्याम का विलोम क्या हो जाएगा? श्याम का विलोम श्वेत हो जाएगा। तथा कृष्ण का विलोम शुक्ल होता है, काला का विलोम सफेद होता है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने यहाँ पर जो समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी पूर्व के प्रश्न पूछे गए उनको यहाँ पर हम लोगों ने देखा। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।